इस समय हम खड़े हैं अपने गेहूं के खेत के अंदर और इसके अंदर बहुत सारी है ना खरपतवार हो गई है, जिसके अंदर मेनली चौड़े पत्ते वाली और जो अपने छोटे पत्ते वाली हैं, संकरी टाइप के पत्ते वाली, सारी की सारी खरपतवारें हैं। तो इसके अंदर हम स्प्रे मारने वाले हैं। जो स्प्रे हमने ली है वो ली है मित्सुमी कंपनी की। तो इससे एक तो हमारी जितनी भी खरपतवारें हैं वो नष्ट हो जाएंगी, चाहे चौड़ी पत्ती वाली हो चाहे संकरी टाइप की पत्ती वाली हो। और इसके साथ में हमने एक छोटी सी पुड़िया और भी ली है। इन दोनों को मिक्स करके अपने खेत के अंदर हम स्प्रे करेंगे ना, तो तीन से चार दिन के अंदर खरपतवारें हो नष्ट हो जाएंगी। तो इसी के बारे में हम चर्चा करेंगे, कितनी दवाई लेनी चाहिए, कितना पानी लेना चाहिए, किस टाइम पे स्प्रे करनी चाहिए, क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, इसी के बारे में हम बात करेंगे। इस तरह की खेतीबाड़ी से संबंधित वीडियो देखना पसंद है तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और दूसरे किसानों के साथ जरूर शेयर करें। साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें डोज कितनी लेनी चाहिए। जो मित्सु कंपनी की दवाई है, पिट स्टॉप नाम से आती है, 2 4 D amine salt अठावन परसेंट एस एल फॉर्म के अंदर ही आता है। चार सौ एम एल का पैक मेरे हाथ में है और दो एम एल प्रति लीटर पानी में इसका घोल बना करके अपनी फसलों के ऊपर छिड़काव करना है। चार सौ एम एल को दो सौ लीटर पानी में आप इसको घोल लें और एक एकड़ के लिए आपको डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी है वो ज़रूर से ज़रूर लेना चाहिए। दो सौ लीटर लोगे तो परफेक्ट है वो। और साथ में हमने एक ये छोटी सी पुड़िया और ली है, इसका नाम मिक्की है। इसके अंदर मेटसल्फ्यूरोन मेथाइल बीस परसेंट डब्ल्यू पी फॉर्म के अंदर ही आता है। मात्र आठ ग्राम का ये पैकेट है और ये एक एकड़ के लिए होती है। इन दोनों को मिला करके अपने खेत के अंदर स्प्रे करेंगे ना, चौड़ी पत्ती वाली और पतली पत्ती वाली जितनी भी खरपतवारें होंगी ना, उन सबको ये नष्ट कर देगी। अगर मैं मेरे खेत का उदाहरण आपको दिखाऊं, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पालक का पत्ता है, ये चौड़ी पत्ती वाला हो गया। और इस तरह का जो ये गजरा है ना, ये अपना हो गया पतली पत्ती वाला। और साथ में इसके अंदर जैसे ये देख सकते हैं कि बेल है, इसका नाम मेरे को याद नहीं है, लेकिन ये पतले पत्ते वाली है। इस तरह का ना कई तरह का डंगा है इसके अंदर। और साथ में छोटे छोटे है ना, और भी आप कितना सारा घास देख सकते हैं। अगर हमने इसका कोई इलाज नहीं किया ना तो गेहूं कम रह जाएंगे और यह डंगा ज्यादा हो जाएगा। तो मजबूरी है, इसलिए हमें ये स्प्रे मारनी पड़ रही है। हम जो भी स्प्रे करते हैं ना, शाम के टाइम में शुरुआत करते हैं, लगभग दो से ढाई बजे के आसपास में। और शाम को जब तक भी अच्छा सूरज रहता है, सर्दियों के टाइम में साढ़े चार बजे तक, गर्मियों के टाइम की बात करें तो साढ़े पाँच छः बजे तक भी अच्छा धूप अच्छी धूप बनी रहती है। तो शाम के टाइम में हम अपने खेत के अंदर स्प्रे करेंगे। अगर बात करें इन दोनों की प्राइस की, तो इसके ऊपर पचपन रुपये लिखा हुआ है और इसके ऊपर दो सौ अस्सी रुपये लिखा हुआ है। दोनों का अगर मिला दें तो लगभग तीन सौ तीस पैंतीस रुपये होते हैं, लेकिन इनकी इतनी प्राइस नहीं है, लगभग दो सौ रुपये के आसपास ही हमें दोनों चीज़ें मार्केट के अंदर मिल जाती हैं। आपके एरिया में इनका क्या प्राइस है? जो इनके अंदर साल्ट होता है मोस्टली सेम ही होता है, बस कंपनी का फ़र्क होता है। तो आपके एरिया में क्या प्राइस है 2 4 D का, चार सौ एम एल का, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। सावधानी के तौर पे हम बात करें तो खेत के अंदर अच्छी नमी होनी चाहिए। इस टाइम पे आप देखोगे ना, थोड़ा थोड़ा सूखा हुआ दिखाई देगा आपको, जो जमीन है वो सूखी है। ऊपर से अगर दिखाएं ना तो थोड़ी सी सूखी धरती है, नीचे की तरफ काफ़ी अच्छी नमी है।
थोड़ा सा हम एक बार पानी दे देंगे, एक एक दो दो घंटा अपनी जो बड़ी वाली नोजल रखी हुई है, इससे अपने खेत के अंदर हल्का छिड़काव कर देंगे पानी का। ज़मीन के अंदर अच्छी नमी होगी ना तो बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव रहती है स्प्रे करना। अगर अच्छी ज़मीन अगर अच्छी नमी होगी ना तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होता है जो भी स्प्रे वगैरह करते हैं, चाहे herbicide कर लें, पेस्टिसाइड कर लें, कोई भी खाद की स्प्रे कर लें, एनपीके वगैरह की स्प्रे कर लें, कोई भी मल्टी न्यूट्रिएंट की स्प्रे कर लें, तो जब भी अच्छी नमी हो ना उसी टाइम पे आप अपने खेत के अंदर स्प्रे करें। इसके अलावा दूसरी सावधानियों की हम बात करें ना तो अपने फेस को कवर करके रखना है, पैरों में जूते पहनने होंगे हमें, और साथ में ही जो भी अपनी टंकी होगी ना उसके अंदर अच्छी तरह से दवाई है ना उसको घोल लें। और मैं अगर तरीके की बात करूँ तो 200 लीटर पानी मैं ले लेता हूँ और जितनी भी दवाई अपने डोज के अनुसार लेनी होती है वो सारी की सारी उस टैंक में घोल करके फिर एक एक करके अपनी टंकी भरते रहते हैं और अपने खेत के अंदर स्प्रे करते रहते हैं। तो ये तरीका अगर आप अपनाओगे तो बहुत ही अच्छी इफेक्टिव रहेगी जो भी दवाई आप मारोगे। और इस तरह से 2 4 D Mitsubishi कंपनी की हमने ली है, इसका एक रिव्यू वीडियो ही बनाएंगे जब भी हम अपने खेत के अंदर इसकी स्प्रे कर दें, कैसा रिजल्ट रहा, कितने दिनों के बाद कौन कौन से इसने खरपतवारों को नष्ट कर दिया है। तो उस वीडियो के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान। धन्यवाद साथियों।